नमस्कार, मैं देव, कक्षा सातवीं ब का छात्र, आपके समक्ष पुस्तक प्रेमचंद की श्रेष्ठ कहानियाँ पर समीक्षा करने जा रहा हूँ। प्रेमचंद हिंदी जगत के कथा सम्राट माने जाते हैं। उनकी कहानियों में सामाजिक परिवेश और चरित्र चित्रण की जीवंतता को महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। प्रेमचंद जी ने सशक्त, सजीव एवं सरल भाषा हिंदी को प्रदान की। देशकाल तथा वातावरण चित्रण में भी वह अनूठे हैं। स्थानीयता के रंग भरने में उन्हें सफलता मिली है। प्रेमचंद जी की कहानियों में पूस की रात, ईदगाह तथा दो बैलों की कथा ने मुझे अत्यधिक प्रभावित किया है। पूस की रात कृषक जीवन की करुण कथा कहती है, अभावों में पलने वाला किसान हाथ तोड़ मेहनत करने के बाद भी अपनी रोजी रोटी नहीं जुटा पाता। वह शोषणग्रस्त जीवन व्यतीत करने को बाध्य है। प्रेमचंद ने गाँव के एक खेत पर सर्द रात का जो चित्रण किया है, वह जीवंत एवं मर्मस्पर्शी है। ईदगाह कहानी का कथानक माता पिता विहीन बालक हामिद के इर्द गिर्द घूमता है, जो अपनी दादी के साथ निर्धनता का जीवन जी रहा है। मेले में हामिद सभी बच्चों को मिठाइयाँ खाते और खिलौने खरीदते हुए दूर से देखता रहता है। चार पाँच साल का एक छोटा बच्चा अपनी इच्छाओं को जब्त करके अपनी दादी माँ के लिए लोहे का चिमटा खरीदता है, जिससे उसकी रसोई में रोटियाँ सेकते हुए उंगलियाँ नहीं जलेंगी। हामिद ने अपनी दादी के प्रति जिस स्नेह और विवेक का परिचय दिया है, वह पाठकों के हृदय को द्रवित कर देता है। दो बैलों की कथा से हमें यह सीख मिलती है कि इंसान हो या जानवर, उसे स्वतंत्रता से जीने का पूरा अधिकार है। कहानी में प्रेमचंद जी ने मनुष्य और पशु के भावनात्मक रिश्तों को बखूबी से व्यक्त किया है। प्रेमचंद दूरदर्शी थे। इन्होंने सौ वर्ष बाद के भारत का अनुभव कर लिया था, तभी तो भारतवर्ष के गरीब वर्ग की समस्या को चित्रित कर दिया। वह ग्रामीण मिट्टी की खाद है, यह कह दिया जाए तो अनुचित ना होगा। धन्यवाद।